हेलो जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल naukari tak पे। हम जो आज बात करने वाले, लगभग दो दिनों से मैं वीडियो डिजिटल बोर्ड पर नहीं लगा था। रीजन था कि मैं अपने गांव था और आज फिर विद्यालय, इसके बाद मैं जहां रहता हूं वहां मैं आ गया हूं। तो बात करने वाले ये है कि बिहार शिक्षक भर्ती को लेकर दो तीन मुद्दा आपके मन में जेहन में चल रहा है। पहला, क्या सर सौ में से पचहत्तर सीट ही भरा जाएगा? आपको पता है ना, एक लाख सत्तर हजार चार सौ इकसठ पदों पर बहाली होनी है, जिसमें छठी से आठवीं को हटा दीजिए, एक से पांचवी में अस्सी हजार लगभग, और बाद बाकी जितना भी सीट बच गया वो नौवीं से लेकर बारहवीं तक। तो ये पचहत्तर परसेंट वाला मामला क्या है? यानी सौ में मात्र पचहत्तर भरे जाएंगे, बाद बाकी सीट खाली अगले बहाली के लिए? बिल्कुल ऐसा नहीं है, आप इस बात को समझिए। और कटअप भी बहुत कम जाएगा। कुछ लोग जो पोलिंग करते हैं, अच्छी बात है, हाई अस्सी जाएगा, पचासी जाएगा, आप तो बीएड बाहर हो गया, ये हो गया, वो सब भूल जाइए। पचहत्तर परसेंट का मामला आपको हम समझा देंगे आज, और आज के बाद कभी किसी और का वीडियो भी नहीं देखेंगे आप कि मामला क्या है। दूसरा, कल से सुधार का अंतिम मौका है। आपको पता है कल यानी B P S C one to five वाले जितने भी प्यारे साथी हैं वो कल से लेके इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस यानी पांच दिन का समय दिया जाएगा और यह अंतिम मौका है। और आपके सारे प्रश्न को जितने भी कमेंट आपने किया है हमारे वीडियो पे, उस कमेंट का कॉमन बिंदु लगभग सात पॉइंट मैंने लिखा निकाल निकाल लिया है और उसको मैं इस सुधार करने में कल क्या गलती नहीं करना है। सबसे पहला गलती मैं स्टार्टिंग करता हूं नीचे से, कल जल्दीबाजी बिल्कुल नहीं करना है। मैं आपसे हाथ जोड़कर निवेदन करता हूं। अब मैं जानता हूं कि आप सोचते हैं कि जल्दी में जल्दी मैं जल्दी अपलोडिंग कर दूं, ये कर दूं, बिल्कुल नहीं। आप कल नहीं कुछ करना, कल शाम तक का इंतजार करना। आप जिनका भी वीडियो देखते हैं वो भी आपको बताएंगे और हम भी अपने स्तर से आपको बता देंगे, ठीक है। बस आपको अभी अपलोडिंग करने का मौका दिया जाएगा। बाबा चिल्ला के बोल रहे हैं, यानी जैसे मैट्रिक के जगह पे इंटर अपलोड हो गया तो आपने इंटर वाला फोटोकॉपी का अटेस्टेड करवाए होंगे, करवा तो लिए होंगे आप लोग, तो वो अपलोडिंग करना है। किसी किसी का इशू डेट गलती हो गया है, सर्टिफिकेट नंबर गलती हो गया है, उसमें सुधार नहीं होगा। इस चीज को समझिए। यानी कहने का मतलब ये हुआ, हम बात करते हैं पहला, आप ध्यान दीजिएगा, पहला चीज, जल्दीबाजी में कल फॉर्म बिल्कुल अपलोडिंग वाला काम नहीं करना, जल्दीबाजी नहीं करना है, ठीक है, बिल्कुल नहीं करना है, कल आप नहीं करना। सुधार करने का ये अंतिम मौका है, अंतिम, ये अंतिम मौका है। फिर बोलिएगा, आज ये अंतिम मौका दिया जाएगा। अब बीपीएससी कितना मौका देगा भाई, सच्चाई बोलिए तो। अभी देखिए एक मामला था, सुनिएगा ध्यान से। बहुत सारे लोग बोलते हैं सर मेरा सर्टिफिकेट नंबर गलती हो गया है, उसको भी सुधारना है, सर्टिफिकेट नंबर। और एक गलती हो गया सर इशू डेट वाला, इशू डेट में भी गलती है, तो ये बताइए दोस्त, आपको जब पंद्रह बीस दिन पहले ये मौका दिया गया था, जब भी हम वीडियो बनाते हैं तो आप वीडियो नहीं देखते अच्छे से, बस स्किप कर देंगे, जल्दीबाजी पता नहीं क्या चीज है, जैसे लगता है क्या हो गया। अरे मेरे व्यूज के चक्कर में छोड़िए, कहीं ना कहीं हम पॉइंट बोल देंगे। मान लीजिए दस मिनट का वीडियो है तो क्या पता बीच में वो पॉइंट बोल दे, आपको पता नहीं, कुछ लोग को लगता है जलन सा हो गया है कि सर का वीडियो व्यूज बहुत जा रहा है। अरे सर आपके लिए हम बता रहे हैं, हमको जो बनना था हम बन गए टीचर, अब आप बन जाओ, यही हमारी खुशी है साहब। इसीलिए बोल रहे हैं, ये मौका दिया गया था पंद्रह बीस दिन पहले कि सर्टिफिकेट नंबर मैट्रिक इंटर या एक त्रुटि हो गया तो उसको सुधारिए। इशू डेट, जैसे आवासीय जातीय बनाए होंगे आप, सीटेट का इशू डेट होता है, निर्गत तिथि, उसमें भी सुधार करने का मौका दिया गया था। फिर भी आप लोग कमेंट में लिखे हैं कि सर फिर से मौका दिया जाए, फिर से मौका दिया जाए, तो मेरे दोस्त भविष्य में कहीं मिल जाए, लेकिन कल से जो स्टार्ट होगा वो अंतिम मौका है, और वो भी अपलोडिंग बस करना है। बस आपका सुधार करने का जो मौका मिल रहा है उसमें बस आपको अपलोडिंग करने का मौका दिया जा रहा है, न कि सर्टिफिकेट नंबर इशू डेट को। मान लीजिए कॉलम होगा ना, उस कॉलम में सर्टिफिकेट नंबर लिखेंगे, उसमें आप लिख नहीं सकते हैं साइबर कैफे में जाके। बस आप अंतिम मौका दिया जा रहा है जिसके भी डॉक्यूमेंट में त्रुटिपूर्ण हो, त्रुटिपूर्ण हो या अपठनीय हो, अपठनीय हो, अगर दो तरीके का समस्या है तो आप सुधार कर सकते हैं, वो भी गैजेट ऑफिसर के पास जाके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट दिखाना है, उसके फोटोकॉपी पे आपको अटेस्टेड करवाना है। तो दो ही, पहला कि आप मैट्रिक के जगह पे इंटर अपलोड कर दिए, या इंटर के जगह पे मैट्रिक, या सीटेट के मार्कशीट आपने अपलोड किया तो आप आपके पास सर्टिफिकेट भी था तो वो अपलोड करना चाहते हैं, तो उसको त्रुटिपूर्ण बोलते हैं। जैसे आधार कार्ड है, आधार कार्ड तो अपलोड किया, सही से पढ़ नहीं पा रहे हैं, जब आपने चेक किया होगा तो आपको भी पढ़ने में दिक्कत होगा, यानी वो अपठनीय हो, धुंधला हो, तब भी आप अपलोड कीजिए, वो भी अटेस्टेड वाला फोटोकॉपी पे जाके। और अटेस्टेड भी करना है तो फिर से बोल देते हैं, अटेस्टेड तो करवा लिए होंगे, लेकिन एक अलग पन्ना में जिस अधिकारी से करवाए होंगे उसका नाम लिख लीजिएगा, वो कौन से पद पे है, उसका स्थान कहाँ पे वो काम करता है, और लास्ट में मोबाइल नंबर, ये चार चीज ले लीजिएगा आप। वो तो कल पता चलेगा ना कि आपका जब बीपीएससी का साइट खुलेगा, लॉगिन खुलेगा, तो वहां पे किस किस जगह पे उसका नाम, पद, स्थान और मोबाइल नंबर लिखना है, तो ये ले लेना उससे जिससे आप अटेस्टेड करवाए हो। तो मात्र त्रुटिपूर्ण और अपठनीय जो डॉक्यूमेंट है वही आप अपलोड कर सकते हैं, न कि आप सुधार कर सकते हैं। जितने भी बोल रहे हैं सर सर्टिफिकेट में दिक्कत हो गया, सर इशू डेट में सर कुछ दिक्कत हो गया आवासीय जातीय में, तो वो फिलहाल अभी नहीं होगा। हाँ, अलग से फिर से मौका दे तो वो तो अच्छी बात है, हमें भी खुशी है और हम मांग भी करते हैं, क्योंकि बहुत सारे साथी लिखे हैं सर एडिटिंग ऑप्शन मिलना चाहिए।
सब वही सब सुधार करने का मौका, अपलोडिंग का मौका तो मिलेगा आपको कल से, लेकिन आपने बोला कि सर सुधार करने का भी मौका मिले, जैसे कुछ गलती हो गया, किसी का मार्क्स इतना परसेंटेज बन रहा था तो परसेंटेज कम दिख रहा है, किसी का पता में गलती हो गया, किसी के पिता के नाम में गलती हो गया, तो उसका सुधार करने के लिए आप बोले हैं, अच्छी मांग है। हम आदरणीय अतुल जी से मांग करते हैं कि हमारे प्यारे साथी अड़तीस जिला के अभ्यर्थियों का मांग को सुने और आपके भी मांग को सुनते हुए मौका दिया जाए एडिटिंग का। इसीलिए इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, हो सके तो ट्विटर पे भी ट्वीट कीजिएगा। क्यों? क्योंकि हमारे वीडियो के माध्यम से आपको मौका मिल जाए। और क्या कर सकते हैं आपके लिए, क्योंकि आपके माध्यम मैं बना हूं तो आपको भी मेरा सपोर्ट बनता है। तो इसका फिलहाल अभी नहीं है, इसीलिए कल जल्दीबाजी नहीं करना है, कहीं मौका दे, एडिटिंग का मौका दे, एडिटिंग ऑप्शन खुल जाए, ठीक है। और एक एक और है सीटेट अपीयरिंग और डीएलएड अपीयरिंग। आपको पता है ना, सीटेट का रिजल्ट आएगा उसके बाद ही बीपीएससी का रिजल्ट आएगा, इतना तो पता है आपको। इसीलिए जो भी निर्भर है वो सीटेट का रिजल्ट पे। तो आप बहुत सारे साथी सीटेट अपीयरिंग में थे या डीएलएड के अपीयरिंग में थे, तो वो सोचते सर आप तो डीएलएड का रिजल्ट में आ गया तो क्या मैं मार्कशीट अपलोड कर दूं? तो आप ऐसी गलती मत करना। रीजन इसलिए बता रहे हैं, जो भी आपने अपलोड किया admit card D El Ed appearing वाला या जो भी, बस उतना ही डॉक्यूमेंट लेके जाना। अभी बस उतना ही बोला जा रहा है कि आप मिला लीजिए, आधार कार्ड की जगह पे आपका आधार कार्ड है कि नहीं, आ, जैसे कि डेट ऑफ बर्थ के लिए सर्टिफिकेट बोल रहा है, तो जिसने भी मैट्रिक मैट्रिक का मार्कशीट या सर्टिफिकेट जिसमें डेट ऑफ बर्थ लिखा हो, वो वाला अगर अपलोडिंग है डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट के जगह पे, जब आप बीपीएससी लॉगिन पे मिलाते हैं तो सही है, अगर नहीं है तो सुधार करने का मौका है। आप मैट्रिक का मार्कशीट ओरिजिनल या सर्टिफिकेट जिसपे आपका डेट ऑफ बर्थ लिखा हो, तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट उसका फोटोकॉपी ले जाना और अटेस्टेड करवा लेना। और सिंपल कहे तो आपके विद्यालय होगा बगल में हाई स्कूल नौवीं दसवीं का, वहां जाना और प्रिंसिपल साहब को बोलना कि सर हमको अटेस्टेड करवाना है। आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट भी उसके पास लेके जाना, क्योंकि फोटो उसी के फोटो कॉपी पर अटेस्टेड करेगा, अटेस्टेड लिखेगा, साइन मारेगा, मुहर मारेगा, और बाद बाकी नाम उम लिख लेना अलग से पन्ना में, क्योंकि बाद में जब बीपीएससी में कीजिएगा तो वहां पूछेगा किससे करवाया आप, उसका नाम क्या था, वो कौन से पद पे है, वो कौन से, मान लीजिए किसी हेडमास्टर से करवाया तो स्थान होगा ना उस विद्यालय का नाम, उसका मोबाइल नंबर। तो यही सारी मामला है। और एक मामला है पात्रता और दक्षता वाला। तो जैसे ही आपका सुधार करने का एडिटिंग का मौका दे दिया, तब तो आप बहुत सारे साथी क्या किए हैं, आपको पता होना चाहिए कि सीटेट क्या है, सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा। यानी आपने अगर सीटेट पेपर वन पास किया है तो वहां पात्रता परीक्षा पे क्लिक करना था, पात्रता या दक्षता अगर ऐसा लिखा हुआ था, मुझे भी याद अब नहीं आ रहा है, समय बीत गया, अगर वहां था ऑप्शन पात्रता या दक्षता, वहां पे कॉलम था, आपको टिक करना था। अगर आपने अगर ऐसा है पात्रता या दक्षता, तो चूंकि सीटेट पास थे तब यहाँ पर क्लिक किए होंगे। लेकिन एक ऑप्शन ये भी था दक्षता, सिंपल दक्षता। कुछ साथी क्या किए, वो पात्रता, वो सीटेट पास किए हुए हैं और दक्षता पे क्लिक कर दिए तो वो भी एक डिफॉल्ट है आपका। तो हम वही मांग करते हैं कि एडिटिंग का ऑप्शन खुल जाए, एडिट करने का फिर से मौका दे दे, जिससे कि गलती हुआ है तो वो कॉलम को फिर से सुधार कर ले। तो हम मांग करते हैं कि बच्चों को फिर से एक दिन का, कम से कम दो दिन का मौका दे दे कि एडिटिंग का ऑप्शन हो जाए। कुछ गलती नाम पिता या कॉलेज के नाम में कुछ गलती हो तो वो सब सुधार ले, है ना। क्या मैंने आपकी मांग को उठाया? तो कमेंट अवश्य कीजिएगा। चूंकि इशू डेट वाला मामला हो गया, मैंने सभी कुछ लिख के रखा था, तो कल अंतिम मौका है, फिर से हम चिल्ला के बोल दें। आ, ये इक्कीस कल है, कल से स्टार्ट होगा, इक्कीस सितंबर से स्टार्ट होगा, ठीक है। और ये आपको चलेगा कब तक भैया? ये चलेगा पच्चीस सितंबर तक चलेगा, पांच दिन चलेगा। कितना दिन चलेगा दोस्त? पांच दिन। और कल आपको, कल कल जल्दीबाजी नहीं करना है, कल आप कुछ मत करना, कल बस इंतजार करना। जिसका भी वीडियो देखते हैं या मेरा, मैं भी आपको बता दूंगा। यानी आपको पांच दिन का समय है, पच्चीस तक में पांच दिन, तो आप पांच दिन का मौका है, ठीक है। इसी मौका में जो भी होगा हो जाएगा। चलिए आप चलते हैं अगले प्रश्न पे, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा, बहुत सारी बात मैंने लिखा। पचहत्तर परसेंट सीट वाला मामला चलते हैं। ये पचहत्तर परसेंट सीट भरे जाएंगे क्या? मात्र पचहत्तर परसेंट। तो आपको मैं सीधे शब्दों में कह दूं, यहाँ देखिए अब कितने लोग भाग गए होंगे, तो फिर बोलेंगे सर आपने बताया नहीं, कमेंट कर देंगे, तो आपकी मर्जी, लेकिन मेरा काम है। आपको पता है ना, एक लाख सत्तर हजार चार सौ इकसठ पद पे बहाली आई थी, ठीक है। लगभग उसमें एक से पांच में उन्यासी हजार नौ सौ तैंतालीस पद पे बहाली आई, और बाद बाकी कितना सीट बच गया? जो भी सीट बच गया वो चला जाता है किसमें भैया? वो नौवीं से लेके बारहवीं तक में सीट चला गया, ठीक है। और इतना भी आपको हम बता दें, ग्यारहवीं से बारहवीं में क्या है, जितना सीट है उससे भी कम बच्चे मिले हैं, यानी वहां तो ऐसे ही सीट खाली हो जाएगा। फिर बचा नौवीं दसवीं का, हाँ चलो उसमें सीट से दोगुना बच्चे बैठे हैं, तो यहाँ भी ठीक ठाक है। लेकिन मामला यहाँ बनता है अस्सी हजार जो सीट है एक से पांचवी में, और इसमें बहुत लगभग तीन लाख अस्सी हजार डी एल एड के अभ्यर्थी बैठे हैं, तीन लाख नब्बे हजार बी एड के अभ्यर्थी बैठे हैं, लगभग सात लाख फॉर्म भरे, यानी अभ्यर्थी की संख्या अच्छा है, ठीक है। और तब कहिएगा पचहत्तर परसेंट सीट भरे जाएंगे मात्र, ये कहां से? आप ये बताइए, इसमें आप बताइए। देखिए मान लीजिए हम वन टू फाइव का लेते हैं, वन टू फाइव का अस्सी हजार लगभग सीट लिए, लगभग अस्सी हजार सीट था, ठीक है। अस्सी हजार का आप अस्सी हजार का पचहत्तर परसेंट निकालिए, कितना होगा साहब?
पचहत्तर परसेंट, दो जीरो से दो जीरो कट गया, ठीक है, हो गया। अब उसके बाद पचहत्तर को आठ से गुना कीजिए, आठ पंचे चालीस, आठ छप्पन साठ, यानी साठ हजार ही सीट भरे जाएंगे क्या? देखिए कैलकुलेशन पे बात कीजिए आप, अस्सी हजार अभ्यर्थी बैठे हैं वन टू फाइव में, और कुछ सुनते होंगे वीडियो में कि मात्र पचहत्तर परसेंट सीट भरे जाएंगे, ऐसा संभव ही नहीं है, सौ परसेंट सीट भरा जाएगा। क्यों? ये देखिए क्यों। एक तो एग्जाम आपका टफ हुआ, बीपीएससी ने एग्जाम लिया, ये सभी को पता है कि एग्जाम टफ हुआ था, बहुत टफ था। तो ये बात हो गई थी कि पचहत्तर परसेंट अगर बच्चा नहीं मिलेगा, अगर बच्चा नहीं मिला, क्योंकि आपको पता है कि क्वालिफाइंग मार्क्स रखा गया है, जनरल वाले को इतना मार्क्स लाना होगा, ई बी सी वाले को इतना लाना होगा, बी सी टू वाले को इतना लाना होगा, एक इतना। अगर मान लीजिए इतना लेवल हाई था एग्जाम का, अब बच्चा ही नहीं मिलेगा, तो इसका मतलब है जितना क्वालिफाइंग रखा गया था इतना मार्क्स, तो उससे भी नीचे आएगा, उससे भी बच्चे को नीचे लिया जाएगा। मान लीजिए डेढ़ सौ का एक सौ बीस का एग्जाम हुआ था, एक सौ बीस मार्क्स का, अब उसमें मान लीजिए जनरल को लाना था कितना, मान लीजिए जो भी है पचास परसेंट, यानी पचहत्तर नंबर। किसको पचहत्तर नंबर आएगा? मानिए इतना टफ एग्जाम में किसी को अस्सी नंबर आने वाला है क्या? तब तो वो बहुत तेज है, आ भी सकता है, यानी बहुत कटअप से भी कम जाएगा। यानी सरकार भी चिंतित है कितना हाई लेवल एग्जाम कैसे ले लिए हम, खुद कंफ्यूज हो गया। तो सरकार बोल रही है कि हाँ क्वालिफाइंग, यानी अगर इतना परसेंट नहीं हुआ तो कम से कम पचहत्तर परसेंट हम सीट भरेंगे, पचहत्तर परसेंट भरेंगे। मैं आपको बता दूं, जहां तक मुझे लगता है अस्सी हजार में सीट ही खाली नहीं रहेगा। क्यों नहीं खाली रहेगा? लगभग अस्सी हजार में से बत्तीस हजार सीट तो अनरिजर्व्ड में चला गया, उसमें अदर स्टेट भी आएंगे, बिहार के बच्चे तो है ही अनरिजर्व्ड में, उसमें तो ऐसे ही कट ऑफ हाई रहता है। तो वन टू फाइव कंडीशन में आप जान लीजिए कि कट ऑफ आपका कम जाएगा, और कट ऑफ कम के आधार पे, कट ऑफ कम के आधार पे आपको सीट सीट जो है कट ऑफ आपका कम रहेगा, यानी क्वालिफाई जितना बोला गया उससे भी कम जाएगा। इसका मतलब है कि अस्सी हजार सीट जो है, अस्सी हजार सीट, अस्सी हजार सीट जो है सभी वर्ग में जितने भी है, यूआर हो गया, ओबीसी हो गया, एससी हो गया, एसटी हो गया, पीएच हो गया, या एक्स सर्विसमैन हो गया, यानी अस्सी हजार सीट कैसे खाली रहेगा? हाँ, अगर ये बात है कि जो क्वालिफाई रखा गया था कि इतना मार्क्स लाना है, मुझे अभी याद नहीं आ रहा है, जैसे यूआर को इतना मार्क्स लाना होगा, एक सौ बीस में इतना लाना ही है, ई बी सी को इतना लाना होगा, आपको याद होगा, बी सी टू को इतना लाना ही होगा, एस सी को इतना, एस टी को इतना, महिला को महिला को इतना। अगर उतना पे न्यूनतम जो बोला गया था, न्यूनतम उत्तीर्णांक उतना ही बोला, तब तो भैया सीट खाली रह जाएगा। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन का लेवल हाई था, ये जान लीजिए। हाँ, अगर ये होगा कि ज्यादा बच्चे फेल कर रहे हैं, कोई कटअफ ही नहीं पार कर पा रहा है, ई बी सी में जितना कटअफ बताया गया था उतना बच्चे ला ही नहीं पा रहे, या एस सी एस टी में जितना बोला गया था उत्तीर्णांक होना चाहिए उतना भी, उतना नंबर भी नहीं ला पा रहे, तो सीट तो भरना होगा। उस कंडीशन में पचहत्तर परसेंट तो वो भरेंगे। ये मामला है पचहत्तर परसेंट का कि सौ में तब जाके पचहत्तर तो भरेंगे। जैसा क्वेश्चन पूछा गया था, हमें तो लगता है अस्सी हजार में से पचास हजार तो फेल हो जाएगा, क्योंकि न्यूनतम उत्तीर्णांक जो बोला गया था तब सब नहीं पास होंगे, इसीलिए बोला गया कि पचहत्तर, सौ में पचहत्तर सीट को भरने का प्रयास करेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि जो न्यूनतम उत्तीर्णांक बताया गया था उससे हम नीचे आएंगे, उससे हम नीचे वाले को बच्चे को भी लेंगे, इसके आधार पे हम पचहत्तर परसेंट सीट भरेंगे। अब ऐसा तो नहीं है कि जो बीस नंबर लाएगा पच्चीस नंबर, ऐसी स्थिति तो आएगी नहीं। अगर ऐसी स्थिति आ जाए तीस पैंतीस वाले को ले ले, तब तो बहाली के नाम पे मजाक हो जाएगा, और ऐसे भी मजाक चल रहा है। तो पचहत्तर परसेंट मामला यही है। लेकिन हमें जहां तक लगता है सरकार का कोशिश होगा कि आपका सौ का सौ परसेंट सीट भरेगा। ये तो वक्त और हालात बताएगा कि क्या कटअप गया, कितने का सिलेक्शन हुआ, बीएड की बीएड की स्थिति क्या है, डी एल एड की स्थिति क्या है। अभी तो बीपीएससी और शिक्षा विभाग ये भी क्लियर नहीं की कि बीएड का क्या हुआ, वाकई मामला क्या है, तो हमें भी नहीं पता है। जब वो नहीं बता रहा है तो मुझे भी संशय में है और मैं आपको बता नहीं पा रहा हूं। तो कहीं ना कहीं मामला है, तब जाके ये बोल रहे हैं पचहत्तर परसेंट सीट भरेंगे। वो भी क्या है, क्योंकि क्वेश्चन का लेवल बहुत हाई था और बच्चे सही में नहीं मिलेंगे, इसका मतलब कट ऑफ कम जाएगा। आप लोग पॉजिटिव रहिए, विश्वास रखिए, किसी से मत पूछिए कि मेरा होगा या नहीं होगा। हम भगवान से मनाते हैं कि सबका हो जाए, उसी में आप होंगे या दूसरा होगा, बस। तो पचहत्तर परसेंट वाला मामला शायद क्लियर हो गए होंगे। यही पचहत्तर परसेंट वाला मामला और कुछ नहीं है। यानी अस्सी हजार में से पचहत्तर परसेंट अगर सीट भरा गया, यानी कितना, साठ हजार बच गया, कितना, बीस हजार सीट खाली रह जाएगा। अगर ऐसा है तो अनहोनी हो जाएगा। और हम सरकार से मांग करते हैं कि आप सौ परसेंट सीट भरिए, अगर नीचे जाना पड़े उत्तीर्णांक तो ले लीजिए, क्योंकि ऐसे भी आप चार साल पे बहाली निकालते हैं। तो मेरी मांग है, और शायद ये मांग अच्छी लगा हो तो आप कमेंट में अवश्य कीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। आज के वीडियो में इतना ही रखेंगे, क्योंकि शायद मुझे लगता है कि वीडियो लंबा कहीं होने जाए। आप देखिए मैंने जो बात रखी है शायद आपको समझ में आ गया होगा। तो कल जल्दीबाजी बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। कोई दिक्कत हो कमेंट कीजिएगा, कमेंट को मैं लिखूंगा, उसके बाद ही मैं वीडियो बनाता हूं। और मैं आ चुका हूं, और जैसा बोलिएगा आपको हम बताने का प्रयास करेंगे। आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।